इस वीडियो में हम लोग ये तीन चीज़ें समझेंगे और कैनिजारो अभिक्रिया क्या होती है। कैनिजारो अभिक्रिया एल्डिहाइड्स देते हैं और इसके लिए एल्डिहाइड्स में अल्फा हाइड्रोजन अनुपस्थित होना चाहिए यानी नहीं होना चाहिए। तो कैनिजारो अभिक्रिया अगर आ जाए एग्जाम में तो कैसे लिखेंगे कि एल्डिहाइड को जब सांद्र NaOH या KOH के साथ गर्म किया जाता है तो विषम अनुपातन की अभिक्रिया होती है और दो प्रोडक्ट बनते हैं। तो ये विषम अनुपातन यानी डिसप्रपोर्शनेशन इंग्लिश में कहते हैं, ये क्या होता है? इसमें एक अणु अपचयित होता है एल्डिहाइड का तथा एक अणु ऑक्सीकृत होता है। तो ये विषम अनुपातन होता है और ये कैनिजारो अभिक्रिया में होता है। तो कैनिजारो अभिक्रिया एल्डिहाइड देते हैं और प्रोडक्ट में हमें एल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल का एक लवण मिलता है। ये दो चीज़ें मिलती हैं हमें। तो एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर्मेल्डिहाइड देखिए H C H O methanal है, ये दो अणु इसके रिएक्ट कर रहे हैं, यानी दो अणु ही हमेशा रिएक्ट करते हैं कैनिजारो में, दोनों सेम है। और ये अभिक्रिया सांद्र NaOH की उपस्थिति में होती है। प्रोडक्ट में देखिए एक अणु अपचयित होकर एल्कोहल बनाया और दूसरा कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाता है, लेकिन NaOH के कारण वो उसमें सोडियम आ जाता है और सोडियम कार्बोक्सिलेट लवण बनता है। तो मेथेनल, मेथेनल के दो अणु ये दो प्रोडक्ट बना रहे हैं, यानी फॉर्मेल्डिहाइड से हमें मेथिल अल्कोहल और सोडियम मेथनोएट या सोडियम फॉर्मेट मिलता है। ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, कैनिजारो अभिक्रिया भी इंपॉर्टेंट है। तो ये पहला उदाहरण है। दूसरा उदाहरण एक और देखते हैं बेंजल्डिहाइड के साथ। Benzaldehyde C six H five C H O है। तो सांद्र NaOH यानी 50% NaOH के साथ इसमें भी अभिक्रिया देखते हैं। देखिए इसमें बेंजल्डिहाइड के दो अणु हैं और ये दोनों ही जो है सेम हैं, दोनों बेंजल्डिहाइड हैं और इसमें एक अणु अपचयित होकर एल्कोहल बनाया और दूसरा कार्बोक्सिलिक अम्ल, लेकिन मैंने बताया कि यहाँ Na जो है रिप्लेस, H replace हो जाता है Na से, तो एक बन गया बेंजिल अल्कोहल और दूसरा बन गया सोडियम बेंजोएट। तो ये जो रिएक्टेंट हैं ये बेंजल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल हैं और प्रोडक्ट जो है वो एक अल्कोहल है और एक कार्बोक्सिलिक एसिड का लवण है। तो ये विषम अनुपातन के प्रोडक्ट हैं, कैनिजारो अभिक्रिया है दोनों में। तो इस तरह से डेफिनेशन वगैरह सब लिख दीजिए। अब इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देख लीजिए, इसको पॉज करके क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा और इसमें जो क्वेश्चन में कह रहा है उसको हम एक लाइन डायग्राम में बनाते हैं कि एक कार्बनिक यौगिक ए की अभिक्रिया जब NaOH के साथ होती है तो यहाँ पर दो प्रोडक्ट बनते हैं बी तथा सी, और बी का अणुसूत्र दिया हुआ है C seven H eight O.
तो ये जो लाइन डायग्राम है इसको क्वेश्चन के बेस पे बनाया गया है। इसमें बी का ऑक्सीकरण करने पर पुनः ए मिलता है और सी की अभिक्रिया सोडा लाइम यानी NaOH plus CaO के साथ होने पर यानी गर्म करने पर हमें बेंजीन मिलता है। तो ये जो लाइन डायग्राम में जो कुछ भी दिख रहा है इसी के बेस पे हम कुछ चीज़ें कंक्लूड करेंगे, कंक्लूजन कुछ निकालेंगे। तो प्रश्नानुसार यानी फर्स्ट पॉइंट में हम समझेंगे कि ये जो सी है यानी जो ये सी प्रोडक्ट था सोडा लाइम यानी NaOH plus CO के साथ गर्म करने पर अगर हमें बेंजीन मिल रही है तो चूंकि ये विकार्बोक्सिलीकरण की अभिक्रिया होती है, इसमें COONA हटता है, तो ये जो C है ये C क्या हो सकता है इसको हम रिएक्शन में देखते हैं। जैसे बेंजीन के ऊपर CONA लगा है और इसकी NaOH यानी सोडा लाइम से अभिक्रिया हुई तो इसमें Na2CO3 निकल जाता है और जो बचता है वो क्या है, बेंजीन है। तो ये सोडा लाइम विकार्बोक्सिलीकरण की अभिक्रिया है, तो इसका मतलब है कि जो यौगिक C है वो सोडियम बेंजोएट है। तो एक हमें पता चल गया है कि एक उत्पाद क्या है, यानी C क्या है। अब यौगिक B का अणुसूत्र दिया हुआ है C seven H eight O है, तो उससे क्या संभावित संरचनाएं हो सकती हैं ये हम देखते हैं। इसमें देखिए छः कार्बन से ज़्यादा है इसलिए एक बेंजीन रिंग होगी, हाइड्रोजन भी कम है प्रोपोर्शनल के हिसाब से। तो इसमें देखिए C seven H eight O में एक तो ये हो सकता है मेथिल फेनिल ईथर या मेथॉक्सी बेंजीन और दूसरा हो सकता है बेंजिल अल्कोहल। दोनों के ही अणुसूत्र C seven H eight O बन रहे हैं। अब ये जो C seven H eight O है इसमें सी सिक्स एच फाइव को अलग करने पर एक कार्बन बचता है, तीन हाइड्रोजन बचते हैं और ओ एक बचता है। और इससे तो जो संभावनाएं बनती हैं वो क्या बनती हैं, C H two O H की और ओ सी एच थ्री की। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जो मैंने इधर संरचना में बनाया था। तो यानी दोनों संभावनाएं हमने लिख दिया कि क्या हो सकता है। अब तीसरा पॉइंट, तीसरी चीज़ हम ये लिख सकते हैं कि चूंकि यौगिक बी ऑक्सीकरण करने पर पुनः यौगिक ए बनाता है, यानी जिससे रिएक्शन स्टार्ट किया गया था रिएक्टेंट में बदल जाता है, तो इसमें से हम देखते हैं कि जैसे अगर ईथर का हम यानी जो मिथॉक्सी बेंजीन है उसका अगर हम ऑक्सीकरण करेंगे तो कुछ ऐसा ऐसी चीज़ नहीं बनेगी, लेकिन अगर हम बेंजिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण करेंगे तो ऊपर जो C H two O H है वो सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा और हमें मिल जाएगा क्या, बेंजल्डिहाइड। तो बेंजल्डिहाइड, तो हमें यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये जो संभावित संरचना है यानी वो बेन वो उस सेकेंड वाली है तो यौगिक बी जो है क्या है, बेंजिल अल्कोहल है और, और यौगिक ए संभावित रूप से बेंजल्डिहाइड है। और यहाँ पर एक कंक्लूजन हम ये भी निकाल सकते हैं कि चूँकि सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया हो रही है ए की, तो जब भी NaOH के साथ कोई क्रिया आए, तनु NaOH के साथ आए तो एल्डोल संघनन समझिए, और वैसे सांद्र के साथ आए या 50% के साथ तो कैनिजारो अभिक्रिया। यहाँ पर हम देख रहे हैं दो प्रोडक्ट बन रहे हैं तो दो कैनिजारो में बनते हैं। तो यहाँ पर बेंजल्डिहाइड का अगर हम NaOH के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो यहाँ पर एक बेंजिल अल्कोहल बनेगा और दूसरा क्या बनेगा, सोडियम बेंजोएट, जो कि पहले हम अभी वीडियो में देखे थे स्टार्टिंग में। तो यहाँ दो प्रोडक्ट जो हमें मिल रहे हैं, बेंजिल अल्कोहल और सोडियम बेंजोएट, तो ये कार्बोक्सिलिक लवण है और ये कैनिजारो अभिक्रिया है। तो इस तरह से कैनिजारो अभिक्रिया डायरेक्ट ना नाम से पूछ के ऐसे प्रश्न में उसको इंक्लूड किया जा सकता है। इसमें देखिए बेंजल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये जो क्वेश्चन है ये बहुत आसान है, बशर्ते हमें कैनिजारो अभिक्रिया समझ में आनी चाहिए और हमें रिएजेंट्स ध्यान में होने चाहिए कि कौन से रिएजेंट यूज़ हो रहे हैं, उसी के बेस पे दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि हाँ ये अभिक्रिया है। तो इसको बहुत आसानी से जो है लाइन डायग्राम बना करके और फिर इस तरह के जो प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको हम अटेम्प्ट कर सकते हैं। और अब इस वीडियो के लास्ट में, इस क्वेश्चन के बाद हम वीडियो के लास्ट में अल्फ़ा हाइड्रोजन कैसे पता लगाते हैं ये देख लेते हैं। शायद आपको पता हो, लेकिन जिसको ना पता हो देख ले। ये देखिए इस यौगिक में ये क्रियात्मक समूह है सी एच ओ, उससे जुड़ा जो कार्बन है वो अल्फ़ा है, उसके बाद बीटा है, उसके बाद गामा है। तो अल्फ़ा कार्बन पर दो हाइड्रोजन है, इसलिए जो है इसमें अल्फ़ा हाइड्रोजन दो है, बीटा हाइड्रोजन दो है। तो जब भी अल्फ़ा हाइड्रोजन निकालने के लिए आए तो क्रियात्मक समूह से जुड़े कार्बन को चेक करना चाहिए। देखिए इसमें इस सी एच ओ जिस कार्बन से जुड़ा है उस पर कोई हाइड्रोजन नहीं है, तो यहाँ अल्फ़ा हाइड्रोजन शून्य है और यहाँ पर बीटा हाइड्रोजन जो है वो नौ है, तीन तीन तीन। तो इस तरीके से हम अल्फ़ा हाइड्रोजन निकाल सकते हैं। जैसे देखिए फॉर्मेल्डिहाइड में अल्फ़ा कार्बन ही नहीं है तो बीटा तो अल्फ़ा हाइड्रोजन की बात ही नहीं होगी। अगर अल्फ़ा कार्बन होता तो उस पर हम देखते, चूँकि ये H direct C H O से जुड़ा है इसलिए अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं है। देखिए बेंजल्डिहाइड में सी एच ओ से जो कार्बन है उस कार्बन पर कोई हाइड्रोजन नहीं है, तो इसलिए बेंजल्डिहाइड में भी कोई अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं है। तो इसीलिए कैनिजारो अभिक्रिया के लिए दोनों ही सूटेबल हैं, फॉर्मेल्डिहाइड और benzaldehyde. Thanks for watching this video.